So, hello, guys, कैसे हो, आपसे by hope, आप लोग अच्छे होंगे Guys, आज की सुड़म आपको बताना है वालों की कैसे आप अपने phone को flight mode में करके internet को use कर सकते हो क्योंकि guys, हमारे phone में एक setting होता है, एक feature होता है, जिसका नम है flight mode जब हम इस flight mode को अपने phone में on कर देते हैं, तो एक type से हमारा phone switch off हो जाता है Networks related हम कोई भी काम नहीं कर पाते हैं, नहीं internet को use कर पाते हैं, नहीं call कर पाते हैं, नहीं message कर पाते हैं चाहे आप किसी भी company का phone यूज करते हो, इसके पहले यह जो trick था, यह सिर्फ Redmi के phone में काम करता था लेकिन अब आप किसी भी phone में flight mode को on करके internet को चला सकते हो, चाहे आप Redmi का phone यूज करते हो, Realme का, Oppo का, Vivo का, Samsung का, OnePlus का सभी phoneों में आप flight mode को on करके internet को use कर सकते हो दोस्तो आज का यह वीडियो काफी ज्यादा interesting है, काफी ज्यादा मैजदार है, तो मैं आपसे request करूँगा कि वीडियो का पूरा जरू देखेगा, और गईस अगर वीडियो पसंद आए, तो like, share, comment, channel को subscribe जरू कीज़ेगा comment box में आप comment करके यह जो बताना कि आप किस company का phone use करते हो जिससे guys मुझे यह पता चलेगा कि जो मेरे viewers हैं, वो किस company का phone सबसे ज्यादा use करते हैं जिससे उस phone related मैं आपको ज्यादा ज्यादा वीडियो दे पाऊ, ठीक है, अब चले वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तों अब आपको सबसे पहले play store को open करना है, play store को open करने के बाद आपको यहाँ पे search करना है 4G LTE यहाँ पे आपको third number पे एक application मिलेगा 4G LTE network switch आपको यहाँ से इस application को install कर लेना है, ठीक है, सिर्फ 4MB का application है, चोटा सा application है इसकी 4.1 की काफी अच्छी rating है, 1 million से भी ज़्यादा बार यह download किया जा चुक है आपको यहाँ से इस application को install कर लेना है, ठीक है तो already मैंने इस application को install कर रखा है, अब चले मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप flight mode में internet को use कर सकते हो अब हम क्या करते हैं कि अपने phone को flight mode में कर देते हैं, ठीक है तो यहाँ पे हमने flight mode को on कर दिया है तो आप देख सकते हो हमारा जो phone है, वो flight mode में हो चुक है, ठीक है अब हम इस application को open करते हैं तो यहाँ पे हमने application को open किया है, दोस्तों जब आप application को install करके open करोगे क्लिक करना है यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो एक आपको नया user interface मिलेगा यहाँ पे गईज आपको किसी भी setting को नहीं छेड़ ना है दोस्तो अगर आप setting को छेड़ोगे तो आपका जो network है वो खराब भी हो सकता है तो simply guys आपको सिर्फ एक setting यहाँ पे करना है mobile radio power ठीक है आपको यहाँ से इस setting को on कर दिना है तो तो यहाँ पे हमने इस setting को on कर दिया है इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे एक option मिलेगा update का ठीक है आपको इस पे click करना है तो यहाँ पे यह update हो चुका है ठीक है अब guys आपको अपने फोन में इंटरनेट को यूज कर रहा है हम Chrome Browser को उपन करते है यहाँ पे हम सर्च करते है ठीक है आप देख सकते हो हमारे फोन में इंटरनेट चल रहा है यहाँ पे आप देख भी सकते हो कि कितना speed हमें मिल रहा है ठीक है काफी अच्छा speed मिल रहा है और यहाँ पर हमारे phone में flight mode इस time पर on है इस तरह गाइज आप बहुती easily अपने phone को flight mode में करके internet को use कर सकते हूँ हम YouTube को open करते हैं यहाँ पर हमने YouTube को open कर लिया ठीक है आप देख सकते हूँ YouTube open हो चुका है इस तरह गाइज आप बहुती easily किसी भी phone को flight mode में करके internet को चला सकते हो चाहे आप किसी भी company का phone use करते हो आप देख सकते हो काफी अच्छा speed में हमें मिल रहा है 500 KB यहाँ पर मिल रहा है यह 1 MB भी जा सकते है दोस्तों इस application में आपको और भी काफी सारे feature मिलेंगे यहाँ पर हम back आते है back आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो open battery information अगर आप अपने phone के battery का information पता करना चाहते हो तो आप इस पर click करके battery का information पता कर सकते हो कि आपके phone का जो battery है उसका health कितना है आपको simply इस पर click करना है पूरा detail आपके phone के battery का so हो जाएगा अब इसके बाद गईज़ आपको यहाँ पर और भी काफी सारे feature मिलते है इसके बाद गईज़ आप यहाँ पर internet का speed test कर सकते हो यहाँ पर आपको 4G switcher का option मिलता है इन features को आप इस application में यूज़ कर सकते हो दोस्तो यह जो application है काफी अच्छा application है अगर आप अपने phone को flight mode में करके internet को यूज़ करना चाहते हो तो आप इस application को यूज़ कर सकते हो अगर गईज़ आप Redmi का phone यूज़ करते हो तो दोस्तो उसमें एक code डालके आप इस feature को यूज़ कर सकते हो आपको कोई भी application की जुरूत नहीं पड़ेगी तो उस पे भी मैंने वीडियो बना रखा है ठीक है? तो मैं आपको उस वीडियो का link दे दूँगा description में आप उस पे click करके उस वीडियो को देख सकते हो कि Redmi के phone में कैसे हम flight mode में internet को use कर सकते हैं बीना किसी application के ठीक है? तो यार उमीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आईद वीडियो को like कर दो यार चैनल पे नए चैनल को subscribe कर लो कि मैं ऐसे ही knowledgeful वीडियो बनाता रहता हूँ वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद